नमस्कार दोस्तों, यहाँ पे सुबह सुबह सबसे बड़ी खबर निकल के आ रही है। कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी में हुआ क्लर्क एक सौ अठानवे पदों की भर्ती को लेकर यहाँ पे प्रदेश भर में आठ हज़ार आठ सौ बैसठ आवेदक जो यहाँ पे गए थे एक हज़ार के आसपास, यानी कि यहाँ पे कुछ कैंडिडेट नहीं गए हैं। परीक्षा में इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का प्रयोग कर रही जींद की युवती पकड़ी हिसार का युवक हुआ फरार। यहाँ पे देख सकते हैं कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी एक सौ अठानवे क्लर्क भर्ती आवेदन भर्ती करने के रविवार को लिखित परीक्षा में एक परीक्षा केंद्र में आवेदक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस की मदद से पेपर करते पकड़ा गए हैं। परीक्षा शुरू होने के कुछ देर बाद ही भगवान परशुराम कॉलेज सेक्टर पाँच में बने परीक्षा केंद्र में जींद की युवती विद्या बिंदिया कुछ बोल रही थी। जब कमरे में ड्यूटी दे रहे शिक्षक ने ध्यान से देखा, जाँच करवाई तो युवती के पास ब्लूटूथ जैसी डिवाइस मिली। इसकी मदद से युवती बाहर बातचीत कर रही थी। इस पर तुरंत युवक युवती के इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को जब्त कर लिया गया। वहीं दूसरी दूसरे कमरे में हिसार निवासी युवक जितेंद्र की शर्ट में ब्लूटूथ की लाइट ब्लिंक हो रही थी। इस पर युवक जब युवक की तलाशी ली गई तो उसके पास इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस मिला, लेकिन युवक युवती उस युवक का ड्यूटी उक्त युवक ड्यूटी दे रहे शिक्षक को धकेल कर दीवार फांद कर मौके से फरार हो गया। मौके पर तुरंत कई के भर्ती परीक्षा से जुड़े अधिकारी भी पहुँचे। अब इन दोनों के ही आवेदकों के खिलाफ कई प्रशासन की ओर से भर्ती परीक्षा में गड़बड़ करने के चलते एफआईआर दर्ज करवाई गई है, करवाई जाएगी। इस भर्ती परीक्षा में उन्नीस तिरानवे सौ इकहत्तर आवेदकों में से आठ हजार आठ सौ बासठ आवेदकों ने लिखित परीक्षा दी है। दोनों एक ही तरीके से कर रहे थे नकल। कल भर्ती की परीक्षा में पकड़े गए दोनों युवक व युवतियाँ को नकल करने का तरीका एक ही था। सवाल यह भी उठ रहा है कि जब परीक्षा देने से पहले औद्योगिक चेकिंग की अच्छी तरह से होती है तो फिर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस उनके पास कैसे आए। फिलहाल यह जाँच का विषय है। इन दोनों केस को फाड़ने पकड़ने में ड्यूटी दे रहे शिक्षकों की चतुरता काम आई है। उक्त युवती जहाँ परीक्षा शुरू होने से 10 मिनट बाद ही पकड़ी गई, युवक करीब 20 मिनट तक डिवाइस का प्रयोग कर चुका था। तो दोस्तों यहाँ पे एफआईआर दर्ज करने को पुलिस को देंगे दस्तावेज। केयू मुख्य शिक्षा अधिकारी डॉक्टर सी आर जिलेवा ने कहा है कि दो आवेदकों के इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का प्रयोग कर परीक्षा की गोपनीयता को खत्म किया गया। उन्होंने कहा कि सोमवार को इस मामले में केयू में बैठक पर पुलिस को एफआईआर के दस्तावेज सौंपे जाएँगे। इस बारे में पुलिस को रविवार को ही सूचित कर दिया गया है। तो बिल्कुल यहाँ पे देखते हैं, बीस परीक्षा केंद्र वहाँ पे बनाए गए थे, वहीं बाहर स्कूलों व कॉलेजों में तेरह परीक्षा केंद्र बनाए गए थे। बिल्कुल दोस्तों यहाँ पे बड़ी यह एक खबर हो सकती है। देखते हैं क्या पेपर लीक होगा। इस हिसाब से तो पेपर लीक नहीं है, क्योंकि 10 मिनट और 20 मिनट का जो हवाला दिया गया है इसमें बिल्कुल भी पेपर लीक होने की संभावना नामात्र की बनती है। दोस्तों, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी और कमेंट बॉक्स में बताइए कि क्या पेपर लीक होना, पेपर रद्द होना चाहिए या दोबारा होना चाहिए। फटाफट आपकी हर एक कमेंट आपके काम आएगी। अगर पेपर में ऐसे नकल हुई तो मेरिट बहुत ज़्यादा आएगी। तो एक ही केस पकड़ा है, काफ़ी केस ऐसे मिलेंगे जहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का प्रयोग कर परीक्षा दी जा रही होगी। तो कमेंट कीजिए कि पेपर रद्द हो या ना हो। जल्दी करें, वीडियो शेयर करें हर ग्रुप में। धन्यवाद।